नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से saurabh selective classes में। साथियों, एक बार फिर से मैं मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग 3 से संबंधित बड़ी अपडेट लेकर आ गया हूं। तो साथियों, जैसे आप सबको पता होगा कि 8 दिसंबर को यहाँ पे लिस्ट जारी होने वाली है, जिसमें आपके नाम आने वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है। अब यहाँ पे कई बच्चों का कमेंट हो रहा था कि यहाँ पे जो 8 दिसंबर को लिस्ट आएगी, उसके बाद जब से 9 दिसंबर को यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो दस्ता जो दस्तावेज है आपके, उसके सत्यापन की सूची जारी होगी और उस चयन सूची के अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पे दस्तावेज अपलोड करना है। 9 दिसंबर से आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो बच्चे ये पूछ रहे थे कि यहाँ पे जो 9 दिसंबर को है, क्या सभी को यहाँ पे दस्तावेज अपलोड करना है या फिर जिनका लिस्ट में नाम होगा उनका अपलोड करना है। तो यहाँ पे याद रखना है आपको, जिनका भी नाम 8 दिसंबर की लिस्ट में यहाँ पे शामिल होगा, चयन लिस्ट में शामिल होगा, उन्हीं को 9 दिसंबर से यहाँ पे क्या करना है, 9 से 16 दिसंबर तक यहाँ पे आपकी डेट दी गई है। तो यहाँ पे आपको अपने दस्तावेज को अपलोड करना है, उन्हें सत्यापित करवाना है। अब यहाँ पे देखिए, बात ये होती है कि बाकी पूछते हैं कि क्या हमारे नाम आने के चांसेस हैं, है ना, क्या हमारे नाम अगली जो सूची जारी की जाएगी उसकी कॉउंसलिंग में आ सकते हैं। तो जैसे देखिए, वर्ग 3 में जिनके कम नंबर हैं उनको भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है, पर इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे जिनके नंबर बिल्कुल भी निगलेक्ट हैं, कम है, वो यहाँ पे खुश हों। यहाँ पे मतलब जो आपका cutoff जाने वाला है उससे 2-3 नंबर आगे पीछे हो सकता है और ऐसे लोगों की चयन सूची जो नेक्स्ट सूची बनेगी उसमें नाम आएगा। तो यहाँ पे जो 9 तारीख की यहाँ पे डॉक्यूमेंट वैलिडेशन होगा उसमें सिर्फ उन बच्चों को यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, जब दस्तावेज सत्यापित करवाना है जिन बच्चों का सूची में नाम होगा। उसके बाद बात आती है कि क्या हमारा दूसरी सूची में नाम आएगा। तो जैसे यहाँ पे हमने देखा था कि professional examination board Madhya Pradesh Bhopal के द्वारा आयोजित प्राथमिक शिक्षा पात्रता परीक्षा 2020 में अर्ह पाए गए अभ्यर्थियों से स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत वर्ष 2022-23 एवं 23-24 में लोक सेवकों के सेवानिवृत्त होने से उद्भूत होने वाले रिक्त पदों की पूर्ति की जानी है। इस अकादमिक सत्र 2023-24 के विभाग द्वारा 7500 पदों पर प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती की कार्रवाई की जाएगी। इस हेतु पद पूर्ति की प्रक्रिया मार्च 2023 से प्रारंभ की जाएगी और जनजाति कार्य विभाग द्वारा रिक्तियां उपलब्ध कराए जाने पर संयुक्त कॉउंसलिंग की जाएगी और पदों की संख्या कमी तथा वृद्धि की जाएगी। तो यहाँ पे देखिए, जनजाति कार्य विभाग जैसे ही पद अपने यहाँ जारी करेगा तो स्वाभाविक सी बात है 7500 पद से अधिक ही यहाँ पे पद इंक्रीज होंगे, जो भी पोस्ट है उनको इंक्रीज कर दिया जाएगा और दोनों पोस्टों को यहाँ पे मर्ज कर कर फिर कॉउंसलिंग की जाएगी। तो स्वाभाविक सी बात है जो cutoff के आगे पीछे 2-4 नंबर पर हैं यहाँ पे बच्चे, उनके सिलेक्शन होने के चांसेस क्या हो जाते हैं, अधिक हो जाते हैं। और जब भी दूसरी चयन सूची जारी हो जाएगी उस लिस्ट में जिनका नाम रहेगा, जैसे हम मार्च 2023।
में आरंभ की जाएगी प्रक्रिया लिखी है, तो मार्च में जब चयन सूची जारी की जाएगी उसमें जिनका नाम रहेगा फिर वो वहां पे क्या कर सकते हैं, दूसरी चयन सूची के अकॉर्डिंग फिर अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। अब इससे संबंधित कुछ और खबर निकल के आती है, कुछ और अपडेट निकल के आती है तो हम इस चैनल पर आपको बताएंगे। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, इस तरह की हम न्यूज़ लाते रहते हैं और जब जैसे ही हमें कुछ खबर मिलती है तो हम जल्द ही आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।